उत्तर भारत के अधिकांश इलाकों में कड़ाके की ठंड का दौर जारी है। मौसम विभाग आईएमडी की माने तो उत्तर भारत के कई राज्यों में अगले दो दिन तक कोल्ड डे की स्थिति बनी रहेगी। वहीं यूपी, पंजाब, हरियाणा और बिहार के कई इलाकों में अगले पाँच दिनों तक घना कोहरा देखने को मिल सकता है। दिल्ली एनसीआर के कई इलाकों में देर रात हल्की बूंदाबांदी देखने को मिली। माना जा रहा है कि मौसम का मिजाज बदलने से कोहरे और ठंड से मामूली राहत मिल सकती है। वहीं शीतलहर और कोहरे की वजह से पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश में कड़ाके की ठंड जारी रहेगी। मौसम विभाग की जानकारी के अनुसार उत्तर प्रदेश में न्यूनतम तापमान तीन से पाँच डिग्री सेल्सियस के बीच बना हुआ है। वहीं पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, राजस्थान, मध्य प्रदेश, बिहार के अधिकतर इलाकों में न्यूनतम तापमान छह से दस डिग्री सेल्सियस के बीच है। बता दें कि दिल्ली में शीतलहर चलने की वजह से कोल्ड डे की स्थिति बनी हुई है, जिसकी वजह से रेलवे स्टेशनों पर यात्रियों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। आईएमडी के मुताबिक दिल्ली का न्यूनतम तापमान सात से ग्यारह डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना है। वहीं अधिकतम तापमान अठारह से इक्कीस डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना जताई गई है। इसके अलावा आगामी 26 जनवरी को दिल्ली के कर्तव्य पथ पर गणतंत्र दिवस का कार्यक्रम होना है। ऐसे में मौसम विभाग ने 26 जनवरी को देश की राजधानी में घने कोहरे और शीतलहर चलने की संभावना जताई है। हालाँकि गणतंत्र दिवस के दिन बारिश होने के कोई आसार नहीं दिख रहे हैं। बता दें कि पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और राजस्थान के अलग अलग हिस्सों और उत्तरी मध्य प्रदेश में घना से बहुत घना कोहरा छा सकता है। वहीं हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, उप हिमालय, पश्चिम बंगाल, ओडिशा, असम, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा में घना कोहरा छा सकता है। इसके अलावा पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश के कुछ हिस्सों में ठंडे दिन से लेकर गंभीर ठंडे दिन की स्थिति संभव है। वहीं उत्तराखंड में पाला पड़ने की संभावना है। वहीं पंजाब, हरियाणा और उत्तरी राजस्थान के कुछ हिस्सों में शीतलहर की स्थिति संभव है। उत्तराखंड के कुछ हिस्सों में जमीन पर पाला पड़ने की संभावना जताई गई है। ओडिशा, दक्षिणी छत्तीसगढ़ और पूर्वी विदर्भ के कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश संभव है। वहीं दक्षिण पूर्व मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश के उत्तरी तट, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और केरल में हल्की बारिश हो सकती है।